पहले आप सोशल मीडिया पे जो हेटर्स हैं उनको बोलते हैं कि मैं आमने सामने आइए मर्दानगी दिखा दिखाते हैं, है ना? और अब Whatsapp पे बददुआएं दे रहे हैं। हाँ, मतलब कोई यूट्यूबर है, उसका मैंने अभी शॉर्ट देखा और उसने शॉर्ट में जो बताया वो सही में शॉकिंग है। So friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग मजे में होंगे। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों से कहना चाहती हूँ, मुझे पता है आप लोग होली की तैयारियों में होंगे, लेकिन यस एक क्विक अपडेट आया है तो मैंने सोचा मैं आप लोगों को बताऊं। लेकिन यस, मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था कि ठीक है आप लोग सोशल मीडिया पे हैं, लेकिन ये सब चीजें जो कर रहे हैं ना, जो इतना घमंड आ गया है, जो इतना एटीट्यूड आ गया है, पता नहीं किस चीज का आ गया है। अरे भाई, जिस तरह से इंसान सक्सेस पे जाता है ना, उसी तरीके से उसकी हरकतें उसे नीचे ले आती हैं, ठीक है। तो इतना घमंड नहीं होना चाहिए। मैं बात कर रही हूँ यहाँ पे, मैंने एक टॉक विद अलका है, ठीक है, उनका मैंने अभी एक शॉर्ट देखा, तो जिसमें उन्होंने बताया है कि उन्होंने जो देवर जी हैं ना, कामिनी जी के जो देवर हैं, उनके लिए सिर्फ एक वीडियो बनाया था, ठीक है, जिसमें उन्होंने यही कहा था कि हाँ भाई अच्छी फैमिली है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और फिर जो चीजें थी कमेंट सेक्शन में उन्होंने एक शॉर्ट में मतलब शॉर्ट डाला जिसमें उन्होंने कमेंट भी बताया कि मैंने किसी ने मुझे बताया था कि क्या हुआ है कि मम्मी, एक माँ को हमेशा अपने दोनों बच्चों का साथ देना चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये है कि गलत किया गया, एक बच्चे का सपोर्ट किया गया और जो कमजोर है उसको सपोर्ट ना करके, है ना, और वो कमजोर इंसान जिसकी शायद जॉब है भी नहीं। हाँ जी, मुझे लगता है कि जॉब है भी नहीं, ये उनका कहना था, उन्होंने कमेंट सेक्शन में ही लिखा था। तो सिर्फ इस कमेंट को पढ़ के कि तुमने ये सपोर्ट किया, ठीक है, ये कमेंट किया, उसको उससे इतना गुस्सा होके उससे तिलमिला गए कौन, देवर जी, और उन्होंने दे डाली Whatsapp पे बद्दुआएं। मतलब हद हो गई, मतलब कैसे कोई कर सकता है। और तो और इन सब चीजों के अलावा और चीजें भी उन्होंने बोली है कि जिस तरह से, है ना, ये सब चीजें चल रही थी, उनको पता था। आपको पता है कि जब कामिनी वीडियो डालने वाली थी उससे पहले उन्होंने एक शॉर्ट डाला था, ठीक है, कि <clears throat> ये सब मतलब 24 घंटे का टाइम उन्होंने लिया भी था कि कोई आएगा, हमसे कोई बात करेगा और मना करेगा कि नहीं मत डालो, है ना, सॉर्ट आउट करते हैं ऑफ कैमरा। लेकिन हुआ क्या, आपने देखा, कोई आया भी नहीं और वीडियो आया जिसमें माँ को बिठाया गया, माँ भी रो रही थी। लेकिन जब सभी लोग कह रहे हैं यहाँ पे, एक जना नहीं, माँ के लिए हमेशा बच्चे बराबर होते हैं, माँ को दोनों बच्चों को बिठा के अगर वीडियो बनाती, ठीक है, तब समझ आता था। लेकिन आप एक को सपोर्ट कर रहे हो, आपका जो बेटा कमजोर है, चलो उसकी नौकरी इतनी अच्छी नहीं है, ठीक है, तो उसको, जबकि माँ का रियल में माँ क्या करती है कि अपने कमजोर बच्चे को ज्यादा सपोर्ट करती है। तो यहाँ पे ये चीज क्या बोल दी, उससे तिल मिला के बद्दुआएं दे रहे हैं आप, मतलब क्या क्या ही आपका असली रूप है। और ये भी बोला गया कि उनको पता था, ठीक है, कि 24 घंटे इन्होंने बोला है कि मैंने उनको आ, फोन पे बोला कि नहीं नहीं ऐसा भैया रोक दीजिए उनको, है ना, वो वीडियो ले आएंगी। तो यहाँ पे ये बोला गया कि नहीं भाई डालने दीजिए वीडियो, है ना, देखते हैं क्या है वीडियो में। तो ये सब चीजें बोली गई जबकि इनको पता था, ठीक है। तो यहाँ पे कामिनी की कोई गलती नहीं है और कामिनी ने क्या ही कितना कुछ सहा होगा। तो ये रियलिटी है। जब तो आप किसी यूट्यूबर को आप बददुआएं दे सकते हैं Whatsapp पे, और आपकी जो घर पे जो भाभी है, वैसे आप हेटर जो हेट कमेंट करते हो उनको आप आगे बोलते हो कि मर्दानगी वाली बात, ठीक है, उसके बाद आप बद्दुआएं दे रहे हो किसी औरत को, और फिर वहां पे सोशल मीडिया पे अब तो आ ही चुकी है कि आपने अपने ही घर की औरत यानी कि भाभी, आपकी खुद की सगी भाभी के साथ क्या क्या नहीं किया। आप अपनी मम्मी के साथ, अपनी बीवी के साथ बैठ के जो आपकी भाभी है उनके मायके वालों के लिए क्या क्या नहीं बोले, ठीक है। तो वो तो सबने देख ही लिया है, खैर, है ना। लेकिन अगर आपने चीज, और जब लोग इतना भर भर के इनको हेट दे रहे हैं तो वो कमेंट सेक्शन ऑफ कर दिया, है ना। जब इनको पॉजिटिविटी मिलती है इनको बड़ा अच्छा लगता है, खुशी खुशी पॉजिटिव कमेंट्स एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। और जब अब इनकी ही हरकतों पे, इनका ही वीडियोस के आधार पे लोग इनको हेट दे रहे हैं तो इनसे वो सहा नहीं जा रहा है, कमेंट सेक्शन ऑफ कर दिया जा रहा है, ठीक है। तो देखिए जनता जनार्दन ना पागल नहीं है, आप कितना भी मुखौटा पहन के आ लीजिए, आ जाइए। और आपका कहते हैं ना, जिस तरह से आप चढ़े हैं ना, ठीक है, आप मिलियंस में भी चली जाएंगी, और फिर आप सब्सक्राइब रिएक्शन चैनल्स को धमकियां देते हो कि हम लीगल जा सकते हैं, स्ट्राइक दे सकते हैं, ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, और फिर कहते हैं मैं धमकी भी नहीं दे रही हूँ। और आपके हस्बैंड कहते हैं कि मेरी बीवी की सुंदरता से, अरे भाई सुंदर लड़कियां देखी नहीं है क्या आपने? सुंदरता में कितनी आ, चलो अभी तो मिसेस हो गई है, मिस नहीं है तो हाँ इनके हिसाब से चलो ठीक है, हम ये नहीं कह रहे आपकी वाइफ सुंदर नहीं है, लेकिन आपने सुंदरता का पैमाना अपनी भाभी को क्या मतलब, आप क्या बोलना चाहते थे कि वो सुंदर नहीं है? हुँ? उनको क्यों जलन होगी? वो जैसी भी हैं, she is very beautiful, हम उनको देखते हैं, वो हर कॉस्ट्यूम में, चाहे साड़ी हो चाहे सूट हो, अच्छी लगती हैं, अपने आप को अच्छे से मेंटेन करती हैं, उनका बच्चा है, ठीक है, परिवार को साथ लेके चल रही हैं और सोशल मीडिया पे भी तरक्की कर रही हैं, लोग उनको पसंद करते हैं। तो सोचिए कामिनी जी ने कितना कुछ सहा होगा। और ये जो Whatsapp पे बद्दुआएं देना और ये सब देना, ये सब चीजें ना सही में मतलब हद हो गई बहुत ज्यादा। वैसे उनका वीडियो आएगा, उन्होंने बोला होली के बाद, लेकिन ये जो बद्दुआएं बद्दुआएं आपने स्टार्ट कर दिया ना, सिर्फ इसलिए कि आज आप आप इतने तिलमिला क्यों रहे हैं, क्योंकि रिएक्शन चैनल्स भी कामिनी जी को सपोर्ट कर रहे हैं। हाँ भाई, जो सही चीज दिख रही है लोगों को, लोग तो वही बोलेंगे। चलो ठीक है, रिएक्शन चैनल्स को आप धमकी दे दो हेटर्स के लिए ताकि वो कमेंट ना कर पाए, कमेंट्स ऑफ कर दो, लेकिन अपनी अंतरात्मा से पूछो, ठीक है, जिस तरह से लोगों का इतना प्यार मिला आपको, आप इस तरह की चीजें कैसे कर सकते हैं? मुझे समझ नहीं आ रहा क्या हो गया, बुद्धि खराब हो गई, बुद्धि भ्रष्ट हो गई। तो ये था फ्रेंड्स, मैंने सोचा मैं आप लोगों को बता देती हूँ। और वैसे आ, कामिनी जी ने सही में शॉर्ट डाला था और 24 घंटे बाद ही ये वीडियो अपलोड किया था। अगर ये लोग चाहते, वाकई इनको पता था, लेकिन फिर भी इन लोगों ने कहा नहीं आने दीजिए वीडियो।
अच्छा नहीं लगा सुन के। और फिर वीडियो आया, आपने देखा रोते रोते स्टार्टिंग करी, माँ को बिठाया गया। और जिस तरह से कामिनी ने बोला था ना तानाशाही, तो अब मुझको भी लगता है कि ये सही में पूरे घर को अपने हिसाब से चलाते हैं, जो मैं कहूँगा वो ही होगा। और जिस तरह से एक हफ्ते में ऊपर जैसे जाने के लिए ब्लैकमेल किया गया था कि एक हफ्ते में नहीं गए तो मैं घर छोड़ के चला जाऊंगा, इतना एटीट्यूड, इतना मतलब क्या बोलूं मैं कि सब मेरी बात ही मानेंगे, ज़बरदस्ती उनको धमकी दे दे के उनको, ताकि आप उनकी वीडियो में आते ही क्यों हो। तो ये बातें अब सच लग रही हैं। और कामिनी जी की एक एक बात इन चीज़ों पे ना और सच्चाई अब ज़्यादा मतलब अच्छे से आ रही है कि वाकई उस लेडी ने तो बहुत कुछ सहा। आप आज की सिचुएशन सोचिए, वो किस सिचुएशन में रह रही हैं ऊपर। कई बार काम चल रहा होता है, आपने देखा उनके घर में सामान वगैरह, मतलब कितने अच्छे से वो अभी घर का काम चल रहा है, घर अच्छे से वो बिल्ड बना हुआ घर नहीं है। तो बहुत कुछ सहा। और जो लड़की ने फिर भी शुरू से सोचे तिलक की वीडियो, अच्छा कुछ लोग तिलक की भी बातें कर रहे हैं कि हमने देखा है, मैंने इनका पूरा तिलक का वीडियो देखा अजीत और कामिनी का, उसमें अच्छा खासा सब कुछ, सब हैप्पी हैं, सब कुछ तो दिख रहा है अच्छे से, सबका अच्छे से सत्कार, आदर सत्कार हुआ है, welcome भी अच्छा हुआ है और कहीं से भी कोई दुखी नहीं लग रहा। लेकिन ये सब चीज़ें बाद में, और गिफ्ट वगैरह भी जब दिए गए वो भी सब देखें वीडियोस, लेकिन ये जो चीज़ें अभी स्टोरीज निकल निकल के आ रही हैं और सामने वाले को आपने उनकी चीज़ें जो उन्होंने बोली उस पर कोई जवाब नहीं दिया, आप उल्टी उनकी मतलब जो अभी चीज़ें चल रही है उसका जवाब ना दे के आप उनकी शादी तक पास्ट में चले गए। ये सोच के ही मतलब बहुत दिमाग खराब होता है, बहुत ज़्यादा। और वो सब चीज़ें, और अभी जो आप चीज़ें चल रहे हैं, हे मतलब इस तरह के बददुआएं दे रहे हैं आप Whatsapp पे, आप सोचिए अगर उन्होंने आपकी कंप्लेंट कर दी या ये कर दी, ये सब चीज़ें क्या मतलब अच्छी लगती हैं? आप खुद एक बेटी के बाप हैं, ठीक है, तो इतना घमंड भी मत लाइए, ठीक है, आप भगवान मत बनिए। भगवान भी मतलब कहते हैं ना कि क्या ही कहें, चलिए भगवान तो मैं भगवान से आपका क्या ही कंपेयर करूं, लेकिन इतना घमंड मत करिए आप सही में, क्योंकि अच्छा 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 टाइम भी आता है, बुरा टाइम भी आता है। और जहाँ तक बात रही कामिनी का, किस सिचुएशन में वो नीचे, जैसे उन्होंने वीडियो में दिखाया था, वो कटहल की सब्जी बनाने गई थी मॉर्निंग में अपने हस्बैंड के लिए, और एक जो बच्चा है वो उसकी शायद इतनी अच्छी सैलरी उन्होंने, मैंने जोश टॉक वीडियो में देखा था, जो अजीत है उनकी शायद उस टाइम जॉब छूट गई थी कोरोना के टाइम पे, तब ठीक है ये लोग रहे आपके अंडर, इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप अपनी तानाशाही चलाएंगे, अपने बड़े भाई भाभी का इस तरह से मतलब वो करेंगे। कितना बुरा लगेगा यार उन्होंने जब ये वीडियो देखा होगा कि मेरे ही माता पिता के लिए इतना बोला जा रहा है और किसके सामने, मेरी देवरानी, देवर और मेरी सास मिलके वीडियो बना रहे हैं। हम्म अब जैसे अजीत, कामिनी और सासू माँ मिलके वीडियो बनाते हैं और जो देवरानी जी है उनके पेरेंट्स के लिए या फिर बहुत सारी चीज़ें, और उनका देखिए उन्होंने जो वीडियो बनाया उसमें बहुत कुछ वो बोल सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं बोला। बस उन्होंने ये बोला मम्मी आपको नहीं आना चाहिए था। वो दुखी थे, जिसको हमने भगवान समझा, आ, उन्होंने दिल तोड़ दिया। और इन्होंने कई, मैंने नीचे कमेंट्स भी पढ़े हैं जहाँ पे स्कूल बच्चे का जवाब देते हुए बोल रही हैं कि जो बच्चे का खर्चा है या पढ़ाई का खर्चा है वो हम लोग ही उठा रहे हैं, कुछ ऐसा बोला है उन्होंने कमेंट में रिप्लाई करते हुए। तो ये है फ्रेंड्स, और बड़ा दुख होता है ये सब चीज़ें देख के कि यूट्यूबर्स की थोड़ा सा सक्सेस, थोड़ा सा फेम मिल जाता है तो क्या बुद्धि खराब हो जाती है, बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, है ना। और हम तो देखिए अभी भी कहते हैं कि इन दोनों भाइयों में चीज़ें ठीक हो जाएं, लेकिन इतना घमंड, इतना गुस्सा कि जबकि मतलब कुछ नहीं समझना किसी को, ये चीज़ बहुत गलत है, बहुत गलत है। बाकी यस, मैं भी उनका वीडियो देखूंगी, उसके बाद फिर मैं आपको और चीज़ें बता पाऊंगी। शायद होली के बाद आए, लेकिन उन्होंने शॉर्ट डाले हैं, उसके हिसाब से ही मैंने देख के आपको ये मैं अपडेट कर रही हूँ। मतलब बद्दुआएं एक लेडी को Whatsapp पे, शर्म कर लो, शर्म कर लो। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। एंड यस, जाने से पहले अगर न्यू है तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। Bye bye.